हेलो एवरीवन, मेरा नाम Akshita Aggarwal है और मैं क्लिनिकल Dietitian हूँ। आज जो टॉपिक मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो है स्ट्रेस मैनेजमेंट। तो हम लोग ऐसे पाँच सिंपल मेथड्स देखने वाले हैं जिनसे आप बहुत इजीली अपना day to day stress manage कर सकते हैं। और क्योंकि stress हमारी लाइफ का एक बहुत आ, मतलब इनसेपरेबल पार्ट बन चुका है, हम चाहें या ना चाहें हर किसी की लाइफ में किसी ना किसी अमाउंट के अंदर stress प्रेजेंट है। तो ये पाँच सिंपल तरीकों से आप उनको मैनेज कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं बात करने वाली हूँ म्यूज़िक थेरेपी के बारे में। तो एक मीटिंग मैंने अटेंड करी थी, एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करी थी आईएमए में, जिसके अंदर हम लोगों को म्यूज़िक थेरेपी के बारे में बताया गया था। तो वहाँ पे फर्स्ट टाइम मैंने इसके बारे में सुना था और इसमें मेरा इंटरेस्ट जनरेट हुआ था, तो मैंने इसके बारे में और पढ़ा। तो इसको पढ़ने से मुझे ये पता चला कि अगर हम लोग स्लो क्लासिकल म्यूज़िक सुनते हैं तो हमारा जो बॉडी है उसके अंदर हैप्पी हार्मोन्स जो हैं वो रिलीज़ होते हैं और जो स्ट्रेस हार्मोन्स हैं उनकी परसेंटेज रिड्यूस होती है। तो ये एक बहुत सिंपल तरीका है अपने stress को मैनेज करने का। तो दो पर्टिकुलर ऐसे राग हैं हमारे इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक के, जिनको अगर आप सुनेंगे तो उनसे आपके stress को कम करने में, अच्छी नींद आने में और आपकी एनजाइटी को कम करने में आपको मदद मिलेगी। तो पहले राग का नाम है Bilahari राग। इसका जो नाम है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी आपको। इसे आप इजीली गूगल पे या यूट्यूब पे सर्च करके सुन सकते हैं। अगर आप कहीं पढ़ाई कर रहे हैं वहाँ बैठ के इसको लगा सकते हैं, ड्राइव कर रहे हैं गाड़ी में लगा सकते हैं, किचन में काम कर रहे हैं किचन में आप इसे लगा सकते हैं। तो ये एक बहुत आसान तरीका है अपने stress को मैनेज करने का। दूसरा एक और राग जो आपको हेल्प करेगा वो है Sama राग। ये राग जो है ये भी एसोसिएट किया गया है पॉजिटिव फीलिंग्स के साथ, अच्छे मूड्स के साथ, और ये जो दोनों राग हैं ये आपको स्ट्रेस मैनेजमेंट में बहुत अच्छे से हेल्प करेंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट तरीका जो स्ट्रेस मैनेजमेंट का वो है सनलाइट का एक्सपोजर। तो एक वीडियो मैंने किया था mood swings में, जिसमें मैंने इंपॉर्टेंस ऑफ लाइट के बारे में बताया था। तो यहाँ पे भी मैं आपको बता देती हूँ कि कुछ स्टडीज़ कंडक्ट करी गई थी और उसमें ऐसा देखा गया कि जो लोग सनलाइट को रेगुलर एक्सपोजर करते हैं, रेगुलर धूप में निकलते हैं, उन लोगों की बॉडी में डोपामीन नाम का एक हार्मोन प्रोड्यूस होता है जो कि एक हैप्पी हार्मोन है। और जो भी लोग सनलाइट को बिल्कुल भी एक्सपोजर नहीं कर पाते उनके अंदर हैप्पी हार्मोन्स की परसेंटेज रिड्यूस होने लगती है और स्ट्रेस हार्मोन्स की परसेंटेज बढ़ने लगती है। तो मेरा आपको ये सजेशन है कि रेगुलर बेसिस पे कम से कम 20 से 30 मिनट आप सनलाइट को ज़रूर एक्सपोज करें ताकि जो आपका stress है उसको नेचुरल वे में आप मैनेज कर सकें। ये एक बहुत सिंपल तरीका है अपने stress को मैनेज करने का। कोई कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं है, कोई इसमें इक्विपमेंट इन्वॉल्व नहीं है। सिंपली आपको धूप में जाके बैठना है, धूप में अपने आप को एक्सपोज करना है।
थर्ड जो आप यूज़ कर सकते हैं, इसको कहते हैं अरोमा थेरेपी। अरोमा यानी कि खुशबू। तो कई रिसर्चेज ऐसी हुई हैं जिसमें ये देखा गया है कि जो सुगंध होती है या अरोमा होती है, वो हमारे ब्रेन को काम डाउन करने में, उसको पीसफुल बनाने में और हमारे मूड्स को अपलिफ्ट करने में हेल्प करती है। तो अब अरोमा थेरेपी एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल बनता जा रहा है स्ट्रेस मैनेजमेंट के टूवर्ड्स। तो अरोमा थेरेपी आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो essential oils मार्केट में अवेलेबल होते हैं, आपको इजीली ऑनलाइन भी मिल जाएँगे। तो essential oils को आप डिफ्यूज़र में यूज़ कर सकते हैं या सिंपली थोड़ी सी ड्रॉप्स अपने हाथ में डाल के उसको रब करके थोड़ी थोड़ी देर में आप स्मेल कर सकते हैं। तो असेंशियल ऑयल दोनों वे में आपको हेल्प करता है। और जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव essential oils हैं स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए, उनका नाम है एक तो lemongrass, दूसरा है rose, तीसरा है lavender. ये तीन जो ऑयल्स हैं ये बहुत इफेक्टिव हैं स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए और इनको आप इजीली डिफ्यूज़र में या अदरवाइज यूज़ कर सकते हैं। जो लोग essential oils नहीं यूज़ करना चाहते या जिनको essential oils इतना फीजिबल ऑप्शन नहीं लग रहा, तो वो लोग सिंपली फ्लावर्स को uh, या फिर सिट्रस फ्रूट्स को भी स्मेल करके इस थेरेपी का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो जो कुछ रिसर्चेज हैं उसमें ऐसा देखा गया कि सर्टेन फ्लावर्स और सर्टेन फ्रूट्स की जो स्मेल है वो हमारे मूड्स को अपलिफ्ट करती हैं और हमारे जो स्ट्रेस है उसको रिड्यूस करती है। हैप्पी हार्मोन जो कि सेरोटोनिन है उसको हमारी बॉडी में रिलीज करती है। तो इन जो फ्रेगनेंसेज हैं इसके अंदर rose इंक्लूडेड है, तो rose को आप चाहें तो नेचुरल rose को भी आप यूज़ कर सकते हैं या फिर lavender इसके अंदर इंक्लूडेड है। इसके अलावा जितनी भी सिट्रस फ्रेगनेंसेज हैं जैसे ऑरेंज या लेमन, वो भी इसमें इंक्लूडेड है। तो ये भी आपको काम डाउन करने में हेल्प करता है और आपके जो स्ट्रेस लेवल्स हैं उनको रिड्यूस करता है। आजकल बहुत तरह के एरोमेटिक प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे कि डिफरेंट सोप्स आते हैं या फिर बाथ बॉम्ब्स आते हैं। इसके अलावा बहुत सारे बाथ सॉल्ट्स आते हैं। तो जो भी प्रोडक्ट आपको इजीली अवेलेबल हो, जो भी प्रोडक्ट आप इजीली यूज़ कर सकें, उसको आप यूज़ कर सकते हैं और अरोमा थेरेपी से अपने स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं। अगला जो इम्पोर्टेंट टूल है <clears throat> जिसके थ्रू आप अपने स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं वो है आपका एक्सरसाइज। अब एक्सरसाइज की इंपॉर्टेंस मैंने अपने बहुत सारे वीडियोस में बताई है, तो मैं यहाँ पे भी आपको बताना चाहती हूँ। एक्सरसाइज जब हम करते हैं तो हमारे जो हैप्पी हार्मोन्स हैं उनका प्रोडक्शन बॉडी में इंक्रीज होता है और जो हमारा स्ट्रेस हार्मोन है कॉर्टिसोल, उसका प्रोडक्शन हमारी बॉडी में रिड्यूस होता है। दूसरा, एक्सरसाइज करने से हमारा ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होता है, जिसकी वजह से हमारा डाइजेशन बेटर काम करता है और हमारी बॉडी को और अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है, जिसकी वजह से हमारा स्ट्रेस लेवल फर्दर रिड्यूस होता है। फिजिकल एक्टिविटी करने की वजह से हमारी बॉडी टायर्ड होती है। टायर्ड होने की वजह से हमें अच्छी और डीप स्लीप आती है, जो फर्दर हमारे स्ट्रेस को रिड्यूस करती है।
तो रेगुलर आप 30 मिनट्स की एक्टिविटी अपने रूटीन में ज़रूर इनकॉर्पोरेट कीजिए ताकि आप इजीली अपने stress को मैनेज कर सकें। इसमें भी कोई कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं है, ये भी एक बहुत कॉस्ट इफेक्टिव तरीका है अपने stress को रिड्यूस करने का। फाइनल जो मेथड मैं आपको बताना चाहती हूँ स्ट्रेस मैनेजमेंट का, वो है थ्रू डाइट। डाइट के अंदर कुछ ऐसे फूड्स हैं जिनका आप कंज्यूम कंजम्पशन अगर करते हैं तो उनमें बहुत अच्छी क्वांटिटी में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं और ये एंटीऑक्सीडेंट्स आपके stress से जो भी डैमेज आपकी बॉडी में होता है या stress की वजह से जो भी एजिंग हमारी बॉडी के अंदर होती है उसको रिड्यूस करने में बहुत हेल्पफुल रहते हैं। तो कुछ फूड्स मैं बता देती हूँ क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट्स के बारे में मैंने बहुत सारे वीडियोस में डिस्कस किया है, तो यहाँ पे सिर्फ मैं आपको कुछ फूड्स बता देती हूँ जो अपने आप रेगुलर रूटीन में इनकॉर्पोरेट कीजिए और उनके फ़ायदे आपको आपके स्ट्रेस लेवल रिडक्शन के अंदर दिखने लगेंगे। पहला फूड जो है वो है green leafy vegetables. Green leafy vegetable से आपको अच्छी क्वांटिटी में विटामिन ए मिल जाएगा और विटामिन सी मिल जाएगा। <clears throat> दूसरा इंपॉर्टेंट फूड जो आप इंक्लूड कर सकते हैं वो है बादाम और अखरोट। इससे आपको विटामिन ई मिल जाएगा, ओमेगा थ्री मिल जाएगा, दोनों बहुत स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट्स हैं। अगला फूड जो आप इंक्लूड कर सकते हो वो है हल्दी। अगर आप एक से दो पिंच हल्दी भी रेगुलर इस्तेमाल करते हो तो वो भी करक्यूमिन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट का बहुत अच्छा सोर्स है और वो भी आपके जो स्ट्रेस रिडक्शन के अंदर बहुत हेल्पफुल रहता है, प्लस आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। अगला फूड जो आप यूज़ कर सकते हो वो है डार्क चॉकलेट। डार्क चॉकलेट के टू से थ्री क्यूब्स अगर आप रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हो वो भी आपके हैप्पी हार्मोन्स के प्रोडक्शन को बढ़ाता है, साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट का बहुत अच्छा सोर्स होता है, तो दोनों वे में वो आपके stress को मैनेज करने में आपकी हेल्प करता है। फाइनल फूड जो मैं बताना चाहती हूँ स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए वो है सीड्स। तो सीड्स में आप अलसी के बीज, सनफ्लावर के बीज या फिर चिया के बीज ले सकते हैं। ये तीनों जो होते हैं ओमेगा थ्री में और विटामिन ई में बहुत रिच होते हैं और ये आपको बहुत हेल्प करेंगे आपके stress को रिड्यूस करने में, आपकी बॉडी में किसी भी तरह की स्वेलिंग है, इन्फ्लेमेशन है, उससे रिलेटेड stress को रिड्यूस करने में। तो ये पांच मेथड्स को आप अपनी डेली रूटीन में एम्प्लॉय कीजिए और अपने stress को रिड्यूस होते हुए देखिए, आपकी जो मूड्स हैं वो बेटर हो जाएंगे, आप ज़्यादा खुश रहने लगेंगे और आपके स्ट्रेस लेवल्स में आपको विजिबल चेंज दिखेगा। तो I hope ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो। अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा है तो इसको अपने दोस्तों के साथ, कोलीग्स के साथ, फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगी। Thank you.